अगला क्वेश्चन है हमारे पास, a kite is flying at a height of 60 metre above from the ground. The string attached to the kite is temporarily tied to the point on the ground and the indication of the string with the ground is 60 degree. Find the length of the string assuming there is no string. अब जरा देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। देखिए एक काइट जो है ना वो ग्राउंड से 60 मीटर की ऊंचाई पर उड़ रही है, ठीक है, और जो इसकी स्ट्रिंग है यानी कि जिससे काइट उड़ रही है उसका धागा या इसे मांझा बोलते हैं, इसको ना हमने एक रस्सी से बांध दिया और मान लीजिए ये जो एंगल बना रहा है ना ये 60 डिग्री का एंगल बना रहा है। अब आपको ये बताना है कि ये जो धागा है जिससे इसे बांधा गया जब काइट उड़ रही है और ये, तो इसकी हाइट बतानी है। और हम ये मान लेते हैं कि बीच में किसी तरीके का, ये बिल्कुल सीधा स्ट्रेट है, किसी तरीके का कोई भी स्लैक मतलब कहीं धागा इधर उधर नहीं हो रहा, हिल नहीं रहा है, टेढ़ा आड़ा टेढ़ा नहीं आ रहा, बिल्कुल सीधा आ रहा है। ये हमने एज्यूम किया, एजम्पशन लिया। तो देखो बच्चे, सबसे पहला काम क्या है कि आपको इस ट्राइंगल ए बी सी में जो गिवन है वो पहले लिख लेते हैं। ए बी जो कि मेरा परपेंडिकुलर पार्ट है इसे मैं ले लेता हूं 60 मीटर, ए सी जो कि हाइपोटेनियस है इसे मुझे निकालना है, और एंगल सी 60 डिग्री है। हम यहाँ एज्यूम करके चलते हैं ए बी जो है यहाँ की एंगल भी 90 डिग्री का ही है क्योंकि ये मेरा परपेंडिकुलर को बिलोंग कर रहा है। अब जैसा कि हमने सारे क्वेश्चन में किया था कि अगर हमें किसी भी एक साइड को निकालना होता है तो हम इस ट्रायंगल का रेशो में कन्वर्ट करते हैं। जैसे हमने यहाँ पे रेशो निकाला ए बी अपॉन ए सी। अब बच्चे ए बी अपॉन ए सी की अगर मैं बात करूं तो पहले मैं फॉर्मूला लिख लेता हूं, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ये बन रहा है perpendicular upon hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse आ रहा है यानी कि साइन, और ये आ रहा है साइन 60 डिग्री। अब आपको जो वैल्यू गिवन है यानी कि ए बी की वैल्यू गिवन है उसको मैंने 60 ले लिया, और ए सी मुझे निकालना है, ए सी को as it is sine 60 जो कि होता है रूट थ्री बाई टू। तो अब मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा, 60 यहाँ लिखा, 2 को ऊपर लेके आए इंटू रूट ए सी को मैंने यहाँ लिख दिया, तो ये वैल्यू आ गई 60 इंटू टू, नीचे रूट थ्री हमारे को मिला हुआ है डिनोमिनेटर में। तो हम क्या करते हैं सर, इसको आप दोबारा रैशनलाइज कर दीजिए, 60 into two upon root three, root three को रूट डिनोमिनेटर और डिनोमिनेटर दोनों से मल्टीप्लाई करते हैं, तो 60 into two into root three upon three is equal to A C, यहाँ आ गया 40 रूट, यानी कि जो हाइट ऑफ द स्ट्रिंग आ गई वो आ गई 40 रूट थ्री की।